हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? बढ़िया होंगे, ठीक है। हमने आज चैप्टर टू के साथ आगे बढ़ना है। हमारा चैप्टर टू है is matter around us pure. क्या हमारे आसपास जो भी मैटर होती है, ठीक है, सभी चीज़ें मैटर होती है, तो वो क्या सभी प्योर फॉर्म में होती है? हमें पता है कि हम बाज़ार से कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं, ठीक है, जैसे मिल्क ले लेते हैं, घी लेते हैं, तो क्या ये सभी प्योर फॉर्म में आती है या नहीं? तो यही सब हमें डिटेल में हमें लर्न करना है, ठीक है। हमारे आसपास जो भी कोई मैटर है, अब पहले मैटर सीख लेते हैं। मैटर किसे कहते हैं कि मान लीजिए यहाँ पे आपको पिक्चर में क्या दिखाई दे रहा है, वाटर। तो वाटर का स्पेस भी है और उसका कोई डेफिनेट वॉल्यूम भी है। तो जिसका मास भी होता है, जिसका वॉल्यूम भी होता है, उसको कहते हैं मैटर, ठीक है। तो अब हमें देखना है कि हमारे आसपास ऐसी कौन-कौन सी चीज़ है जो मैटर के फॉर्म में प्योर है या इम्प्योर, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं न्यू चैप्टर के साथ। We often talk to each other about purity of substance like pure honey, pure cheese, pure water, pure milk. <clears throat> हमें भी पता है, आपको भी पता है, ठीक है। हम लोग <clears throat> जब भी कोई प्योरिटी की बात करते तो हम हमारे घर में तो हम प्योर चीज़ ही इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। हनी हो या चीज़ हो या वाटर हो या मिल्क हो। अब बात आती है कि प्योरिटी, प्योरिटी क्या है? <clears throat> प्योरिटी एम इट मीन्स कि उसमें कुछ भी इम्प्योरिटी नहीं होती, वो हंड्रेड परसेंट एकदम शुद्ध होता है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे है pure substance. It is a substance that is made up of a single type of particles. अब देखिए जो भी प्योर सब्सटेंस हो गए, ठीक है, प्योर सब्सटेंस में कोई एक ही टाइप के पार्टिकल्स हो गए। मान लीजिए आयरन, तो आयरन की साइन क्या है, एफ ई, ठीक है। तो आयरन में सिर्फ एफ ई के ही पार्टिकल हो गया, आयरन के ही पार्टिकल हो गया। सिल्वर, सिल्वर की फॉर्मूला है ए जी, तो सिर्फ ए जी के ही पार्टिकल, पार्टिकल हो गए। ऑक्सीजन है, सल्फर है, ठीक है। यहाँ पे आपको एग्जांपल में सोल्ट है, सी ओ टू है। तो इन सभी प्योर सब्सटेंस में जो कोई भी है वहाँ में हमें सिंगल टाइप ही हमें पार्टिकल देखने को मिलते हैं, सिर्फ उसके ही और किसी के नहीं। आयरन में आयरन के ही।
But it not that a substance has to be made of single type of particles only, it can be made up of two or more different kinds of particles also. अब यहाँ पे क्या कहा गया है कि यहाँ पे हमने रीड किया कि कोई एक ही टाइप के पार्टिकल होते हैं, लेकिन यहाँ पे कहते हैं कि कोई एक ही टाइप के पार्टिकल है, कोई एक ही टाइप के अगर पार्टिकल होते तो ऐसा ज़रूरी नहीं है, दो और दो से ज़्यादा भी मिक्स करके, पार्टिकल मिक्स करके भी वो प्योर सब्सटेंस बन सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे सोडियम क्लोराइड है। अब मान लीजिए यहाँ पे सोडियम क्लोराइड है तो <clears throat> NaCl, ठीक है, तो यहाँ पे सोडियम भी और क्लोरीन वो दोनों भी क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है, लेकिन वो प्योर फॉर्म में होता है। यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड है तो CO2, तो C भी डिफरेंट होता है, ऑक्सीजन भी डिफरेंट होता है, लेकिन ये प्योर फॉर्म में हमें मिल सकता है। तो यही बात हमें <clears throat> सीखनी थी। करेक्टरिस्टिक ऑफ प्योर सब्सटेंस, अब जो कोई भी प्योर सब्सटेंस होता है उसकी करेक्टरिस्टिक क्या होती है? First one is it has uniform composition, homogeneous. Uniform composition, अब यूनिफॉर्म यानी मान लीजिए कि जिस कोई भी मटेरियल है, जो कोई भी मैटर है, उसकी अरेंजमेंट एक ही जैसे देखने को मिलती है। अब मान लीजिए यहाँ पे सोल्ट है, ठीक है, तो सोल्ट हमें एक जैसा ही दिख दे, दिखाई देता है, तो उसको क्या बोलते हैं, यूनिफॉर्म बोलते हैं, ठीक है, और उसको हम होमोजीनियस भी बोलते हैं। It can be separated into its constituents, हम उसको उसके कंस्टिट्यूएंट में हम उसको सेपरेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। सोल्ट को हम केमिकल पोजीशन से हम सेपरेट कर सकते हैं, लेकिन फिजिकली हम उसको सेपरेट नहीं कर सकते हैं, ये बात हमें याद रखनी है। It has fixed melting and boiling point. अब ठीक है, मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट तो आपको पता ही है। <clears throat> यहाँ पे कोई सॉलिड मटेरियल है उसको हम अगर पिघलते हैं तो ठीक है, तो जो टेम्परेचर हम उसको देते हैं तो वो हमारा क्या हो गया, बॉइलिंग पॉइंट हो गया। और मेल्टिंग पॉइंट में क्या होता है कि वाटर है तो हम उसको टेम्परेचर उसका हम इंक्रीज करते हैं तो वो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, तो वो उसका क्या हो गया, मेल्टिंग पॉइंट हो गया, तो वो सब फिक्स्ड होते हैं। It always possesses some characteristic properties, ठीक है, उसकी जो कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज है वो सभी सेम होती है।
अब प्योर सब्सटेंस है, उसमें क्या क्या आता है? एलिमेंट्स और कंपाउंड्स। और इम्प्योर सब्सटेंस में क्या होता है? मिक्सचर। अब देखिए, मान लीजिए कि प्योर सब्सटेंस है तो उसमें एलिमेंट ही हो गया। अब एलिमेंट से किससे एलिमेंट्स बनते हैं? अगर एलिमेंट्स को हम डिवाइड करें, अगर छोटे छोटे पीस में अगर उसको सेपरेट करें तो हमें मिलेगा एटम। एटम मिलके ही एलिमेंट्स बनता है। तो एलिमेंट्स हमें प्योर सब्सटेंस में सिर्फ एलिमेंट्स ही मिलेगा, ठीक है। और इम्प्योर सब्सटेंस, इम्प्योर सब्सटेंस में क्या है? मिक्सचर। अब देखिए यहाँ पे आपको पिक्चर में ये फर्स्ट है सोल्ट, ये सेकंड वन है सल्फर, थर्ड वन है वो मिक्सचर है, हमें पता ही है, ठीक है। उसमें कई तरह के सभी सभी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें वो हमें बताई गई है। तो ये क्या है? इम्प्योर सब्सटेंस है, क्योंकि उसमें दो से ज़्यादा कोई भी चीज़ का मटेरियल का यूज़ किया गया है, ठीक है। अब how to test the purity of substance. अगर हमें कोई भी सब्सटेंस की प्योरिटी हमें चेक करनी है तो हम कैसे करेंगे चेक? तो हम मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट चेक करके हम उसकी प्योरिटी है वो हम फाइंड आउट कर सकते हैं। मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट वो हमें मेजर करना पड़ेगा। <clears throat> अब है elements are those substance that can't be broken into more simpler substance. Example sulphur और सोडियम। यहाँ पे एलिमेंट्स में are those substance that can't be broken into more simple substance, मतलब जो कोई भी है एलिमेंट्स में अगर उसको ब्रेक करें, अगर हम किसी को भी <clears throat> हम ब्रेक करते हैं तो वो छोटे-छोटे सब्सटेंस में, सिंपल सब्सटेंस में डिवाइड हो जाता है। मान लीजिए कि अगर एलिमेंट्स है वो किससे बनाए? एटम्स से बनाए। अब मान लीजिए कि एटम्स के बीच में क्या होता है? न्यूक्लियस होता है, और न्यूक्लियस को अगर हम डिस्टर्ब करते हैं, हम उसको ब्रोक करते हैं, तो उसमें से कई सारे नई एलिमेंट बन सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे सल्फर है, यहाँ पे आपको सल्फर, सोडियम का और सिल्वर का, इन सभी का पिक्चर्स हमें दिया गया है। अब एक characteristic, they are made up of atoms. तो यहाँ पे एलिमेंट्स की बात हो रही है, ठीक है, ये कैरेक्टरिस्टिक एलिमेंट्स के बारे में है, तो वो एटम से बनी हुई है। Physical and chemical chemical properties of elements are same of their atoms. उनकी फिजिकल और केमिकल दोनों प्रॉपर्टीज सेम होती है। They occur in nature in free और कंबाइंड फॉर्म। वो सभी फ्री होते हैं और किसी के भी साथ अगर कंबाइन होना हो तो वो एकदम फ्री फॉर्म में होते हैं, वो किसी के साथ भी जुड़ सकते हैं।
अब यहाँ पे है fourth one characteristic, they can be prepared artificially by nuclear reaction. Nuclear reaction अगर हम उस प्रोसेस से हम करते हैं तो उससे भी हम इसको हम प्रिपेयर कर सकते हैं। और फिफ्थ वन है they can be solids, liquids and gases. अब देखिए हमारा जो पीरियोडिक टेबल है, ठीक है, उस, उसमें हमें यहाँ पे थ्री है वो लिक्विड मिलते हैं, ठीक है, और न्यू गैसेस में इलेवन मिलते हैं, बाकी सभी तो सॉलिड ही होते हैं। अब लिक्विड में मान लीजिए ब्रोमीन, गैलियम, मर्क्यूरी, ये सभी लिक्विड होते हैं, और गैसेस में तो आपको पता ही है नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, वो सभी होते हैं। अब हम समझते हैं मेटल। अब याद रखिए इस चैप्टर में हमें मेटल, नॉन मेटल्स के बारे में हमें लर्न करना है। Metals are those which have tendency to lose electron and form respective cation. जो कोई भी मेटल है वो उसके पास अगर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होता है तो वो उसको लूज कर देते हैं, ठीक है, और लूज कर देते हैं और फिर वो पॉजिटिव आयन यानी कैटायन में कन्वर्ट हो जाता है। अब मान लीजिए कि सोडियम है, तो सोडियम क्या है कि उसका एटॉमिक नंबर है इलेवन। अगर उसको स्टेबल बनना है तो उसके पास जो एक ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है वो उसे लूज कर देना है। अगर वो उसको लूज कर देगा तो वो स्टेबल हो जाएगा, और स्टेबल हो जाएगा तो वो केटायन कहलाएगा, ठीक है। उसका जो आयन बनेगा एन ए प्लस, तो वो पॉजिटिव आयन यानी केटायन होगा। अब फिजिकल प्रॉपर्टीज में क्या है कि जो सभी मेटल्स के बारे में याद रखिए, मेटल्स के बारे में they are malleable, ठीक है। अब मेलेबल किसको कहते हैं कि मान लीजिए यहाँ पे कोई हमारी कोई मेटल होती है तो हम उसको हैमर से मारते हैं, ठीक है, तो अगर हम उसको हैमर से मारते हैं तो वो थिन शीट में कन्वर्ट हो जाते हैं, तो उसको बोलते हैं मेलेबल। यहाँ पे एल्यूमिनियम कॉपर फॉइल हमें दिया गया है, तो क्या उसमें एलिमेंट का एल्यूमिनियम का यूज़ किया गया है, तो उसको हैमर से मार के वो उसको एक रोल में कन्वर्ट कर दिया है, एक सीट बन गया है, ठीक है, थिन सीट। एल्यूमिनियम है, एजी है, सिल्वर, वो भी हम ले सकते हैं। They are ductile. अब डक्टाइल मीन्स क्या कि हम उसको खींच के वायर की तरह हम बना सकते हैं। एल्यूमिनियम के वायर है, सिल्वर के वायर है, बाहर भी हमें देखने को मिलते ही है, ठीक है। तो वो मेलेबल भी होते हैं और डक्टाइल भी होते हैं।
They are lustrous, lustrous means shiny, वो शाइनिंग लगाते हैं यानी एकदम चमकदार होते हैं। यहाँ पे एक्सेप्शन है मर्क्यूरी है, फिर ठीक है गैलियम है, सी एस है, सभी वो जो मेटल है वो ये जो तीन है अलग से वो लस्ट्रस नहीं है, ठीक है, वो मेटल है लेकिन लस्ट्रस नहीं है। और वो मेटल से वो हार्ड भी होती है सोडियम और पोटेशियम के अलावा, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये सोडियम हमें दिखाया गया है, तो सोडियम है वो हम नाइफ से उसको कट कर सकते हैं, तो वो हार्ड हम नहीं कह सकते, इसलिए ये एक्सेप्शन है। Good conductors of heat and electricity. <clears throat> अब यहाँ पे देखिए ये आईएमपी पॉइंट है, गुड कंडक्टर ऑफ मतलब कि आप कोई भी मेटल देखिए यहाँ पे आयरन के सभी नेल है वो दिए गए हैं, तो क्या है कि उसको कितना भी हीट करो कितना भी हीट करो लेकिन उसको कुछ नहीं होता है। तो वेरी गुड कंडक्टर से वो हीट के, और यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी, यहाँ पे देखिए वायरिंग के साथ अगर हम आ, वायर में हमने मेटल का यूज़ किया है तो उसके सहारे हम बल्ब है वो ऑन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छे वाले गुड कंडक्टर्स और हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, ये हमें याद रखना है। High melting and boiling point, जो भी मेटल से उनके बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट है वो हाई होते हैं, ठीक है। एक्सेप्शन में है सोडियम, पोटेशियम, सी ए यानी calcium, low melting and boiling points. ये जो तीन है वो आसानी से हम उसको पिघल सकते हैं, ठीक है, इसलिए उसका बॉइलिंग पॉइंट हाई नहीं होता, लेकिन मेटल्स के बाकी जो बचे हैं उनका तो हाई ही होता है। और लास्ट में लिखा है सोनोरस। सोनोरस मीन्स क्या कि यहाँ पे जो बेल का पिक्चर हमें दिखाया गया है, तो बेल को हम किसी के साथ अगर उसको कहीं मारते हैं किसी और मेटल के साथ तो जो आवाज़ आती है, ठीक है, उसको बोलते हैं सोनोरस। अब ये केमिकल प्रॉपर्टीज, ठीक है, इसमें यहाँ पे फर्स्ट वन है रिएक्शन विथ ऑक्सीजन। अगर कोई भी मेटल को हम ऑक्सीजन के साथ प्रोसेस करते हैं तो वो मेटल ऑक्साइड बन जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मेटल है और ऑक्सीजन है तो मेटल ऑक्साइड बन जाता है। मान लीजिए कि मैग्नीशियम है और उसकी प्रोसेस ऑक्सीजन के साथ की, की जाती है तो हमें M G O magnesium oxide है वो बन जाता है, यानी कोई भी ऑक्सीजन के साथ अगर रिएक्शन होती है तो उसका ऑक्साइड बन जाता है। They are basic in nature, they turn red litmus blue. अगर उसकी लिटमस के साथ हम टेस्ट करते हैं तो जो रेड लिटमस होते हैं वो ब्लू में कन्वर्ट हो जाते हैं।
Some metal oxides are amphoteric. Amphoteric means क्या? एम्फोटेरिक मीन्स के उसका जो नेचर है, ठीक है, वो एसिडिक और basic both, both nature available होता है एम्फोटेरिक में। एग्जाम्पल है A L two O three aluminium oxide और जिंक ऑक्साइड, तो ये दोनों उसके एग्जाम्पल है। अब है रिएक्शन विथ डाइल्यूट एसिड। अगर हम कोई भी डाइल्यूट एसिड के साथ करते हैं, अब मान लीजिए यहाँ पे देखिए metal plus dilute acid metal salt hydrogen. अब मान लीजिए हम यहाँ पे मेटल पे लेते हैं एफ ई, देखिए यहाँ पे आयरन पाउडर लिया है F E plus dilute acid, तो यहाँ पे लिया है एच सी एल, ठीक है, एच सी एल। तो प्रोसेस में क्या बनता है, यहाँ पे F E C L two होगा और हाइड्रोजन गैस होगा, ठीक है, F E C L two plus H two. तो मेटल सॉल्ट हमें एच टू गैस है वो मिलता है। तो हमें मेटल की एसिड के साथ जो प्रोसेस है वो हमें अच्छे से याद रखनी है कि हमें उसमें से एच टू गैस मिलता है। अब यहाँ पे नॉन मेटल, तो मेटल में क्या था कि वो इलेक्ट्रॉन लूज करते थे। अब नॉन, नॉन मेटल में क्या है, are those that always gain electrons. वो इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, गेन करते हैं और वो एनायन बन जाते हैं। अब मान लीजिए एक एग्जांपल में मैं आपको, अ, कहूँ तो क्लोरीन, ठीक है, क्लोरीन होता है तो उसका एटॉमिक नंबर 17 होता है। तो वो स्टेबल होने के लिए क्या करेंगे, एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लेंगे, इसलिए वो स्टेबल हो जाएँगे। They are liquid और gases, one liquid bromine, carbon, sulphur, phosphorus, iodine, solids and rest are gases. उसमें सिर्फ लिक्विड भी हो सकते हैं और गैसेस भी हो सकते हैं, ठीक है। सॉलिड्स में सिर्फ 4, कार्बन, सल्फर, फास्फोरस और आयोडीन, वो नॉन मेलेबल होते हैं और डक्टाइल भी एज they are brittle. यानी ये सभी जो कैरेक्टरिस्टिक है वो मेटल से ऑपोजिट है। वो गुड कंडक्टर थे तो ये बैड कंडक्टर है ऑफ हीट इलेक्ट्रिसिटी। हाँ, लेकिन हमने भी देखा होगा कि हम अगर कोई प्रैक्टिकल करते हैं तो उसमें ग्रेफाइट का हम यूज़ करते हैं। उसके बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट है वो लो होते हैं, लेकिन बोरॉन और कार्बन में मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है। नॉन सोनोरस होते हैं, नॉन लस्ट्रस होते हैं और उसमें ग्रेफाइट और आयोडीन वो बोथ है, वो नॉन लस्ट्रस है। फिर है केमिकल। अब यहाँ पे भी सेम है कि अगर कोई नॉन मेटल को ऑक्सीजन के साथ अगर रिएक्ट किया जाए तो वो ऑक्साइड ही बन जाता है। सेम पॉइंट है। Non metals oxide are acidic in nature, वो नेचर में एसिडिक होते हैं और वो ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट करते हैं।
अब देखिए यहाँ पे do not react with dilute acid. क्यों डाइल्यूट ये एसिड के साथ नॉन मेटल है वो डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं? क्योंकि उनके पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं है। उनको भी कहीं से भी स्टेबल होने के लिए इलेक्ट्रॉन गेन करना पड़ता है, उनके पास इलेक्ट्रॉन है ही नहीं तो वो किसी और के साथ कैसे रिएक्ट करेंगे, ठीक है, इसलिए वो डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्शन नहीं करेंगे। अब देखिए मेटल नॉन मेटल हमने लर्न कर लिया, अब हमारे पास है मेटलॉइड्स, ठीक है। अब मेटलॉइड्स में क्या है, which have properties similar to metals and non metals. Metalloids में मेटल की भी प्रॉपर्टी हमें देखने को मिलती है और नॉन मेटल्स की भी प्रॉपर्टी हमें देखने को मिलती है। उसमें नोबल गैसेस होते हैं। नोबल गैसेस मीन्स कि वो स्टेबल होते हैं। हीलियम है वो स्टेबल है, नियॉन है वो स्टेबल है, यहाँ पे <clears throat> आर्गोन है वो स्टेबल है, क्रिप्टोन है, जेनॉन है, रेडोन है, ये सभी है वो क्या है, स्टेबल होते हैं। नोबल गैसेस उसको कहते हैं। Compound, they are formed when two or more elements combine in fixed whole number ratio. अब यहाँ पे कुछ भी अगर कोई दोनों मिल जाते हैं, ठीक है, तो वो दो से ज़्यादा एलिमेंट अगर मिल जाते हैं तो हम उसको कंपाउंड बोलेंगे। Na और Cl है तो उसको हम क्या बोलेंगे, Na और Cl। H2O में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, तो दो दो एलिमेंट्स कंबाइन हो गए तो उसको बोलेंगे कंपाउंड। कैरेक्टरिस्टिक है होमोजीनियस है, यानी एक जैसे दिखाई देते हैं। Properties of compounds are entirely different from constituents. अगर उसके कोई भी छोटे छोटे पार्ट है तो उससे <clears throat> थोड़े डिफरेंट होते हैं। अब मान लीजिए NaCl है, NaCl में से अगर हम सेपरेट कर दें Na और Cl को तो वो तो डिफरेंट ही होगा। Constituents can't be separated by physical method, उसको सिर्फ केमिकल प्रोसेस से ही हम सेपरेट कर सकते हैं, फिजिकल मेथड से नहीं। उसके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट फिक्स होते हैं, ठीक है। Formation of compound is accompanied by energy changes. <clears throat> Na और Cl की अगर हम बात करें तो सोडियम है वो एक one electron gain one electron lose करता है और Cl है वो वन इलेक्ट्रॉन गेन करता है। तो ऐसे एनर्जी चार्जेस होते हैं वो ट्रांसफ़र होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम यहाँ तक हम रखते हैं, ये वीडियो आप फिर से एक बार देख लीजिए, ठीक है। आगे हम कंटिन्यू करेंगे। Thank you.